Yes students, today we will start with the worksheet 8 of unit 4. बेटा ये लास्ट वर्कशीट है unit 4 की। इसके बाद आपका ये जो पूरा कंप्लीट यूनिट है वो कंप्लीट हो जाएगा, ओके, फिनिश हो जाएगा। And after that we will start with the division, that is unit 5. So student, story telling sums है बेटा ये। स्टोरी टेलिंग सम्स आप एडिशन वाले चैप्टर में भी कर चुके हो, सब्ट्रैक्शन वहाँ पे भी कर चुके हो, ठीक है। तो अब मल्टीप्लिकेशन में हमने कैसे करने हैं ये अब हम समझेंगे, ठीक है। तो स्टोरी को हमने समझना है and how to apply the operation of multiplication on these sums, we will understand this concept, ठीक है। हम इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे कि हमें पढ़ के कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर ऑपरेशन मल्टीप्लाई का लगेगा, क्योंकि बेटा एग्जाम में आपके पास कंप्लीट क्वेश्चंस आएँगे जिसमें एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, ये सभी के सभी जो चैप्टर्स हैं आपके, अ, एग्जाम में जब आएँगे तो स्टोरी टेलिंग सम्स भी मिक्स होके आएँगे। वहाँ पे स्पेसिफिकली लिखा नहीं होगा कि ये सब्ट्रैक्शन वाले चैप्टर से है, ये एडिशन वाले से है, ओके, ऐसा नहीं लिखा होगा। तो बेटा आपको क्या है अच्छे से समझना है कि क्वेश्चन को देखते ही हमें पढ़ते ही कैसे, अ, समझ जाना है कि यहाँ पर क्या ऑपरेशन लगने वाला है। तो इस चीज को हमने आज समझना है। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए बेटा, in a book there are 117 pages. एक बुक है जैसे कि आपकी मैथ्स की बुक, ठीक है, तो इस बुक में कितने पेजेस दे रखे हैं, 117, ठीक है, 117। लेकिन अगर मैं आपके मैथ्स की बुक की बात करूँ तो मैथ्स की बुक में आपके 142 पेजेस हैं, ठीक है ना। आप अपना देख सकते हैं लास्ट में जो पेज गिवन है उस पेज पे जो नंबर लिखा है उसको आप देख लीजिए, 142 है। तो इसी तरह से ये कोई बुक है, ठीक है, और उस बुक के 117 पेजेस हैं। How many pages are there in 21 such books? वो कह रहा है कि अगर ऐसी बुक आपके पास 21 और आ जाए, यानी कि 21 बुक्स और हो जाएँ, तो टोटल जो है कितनी पेजेस हो जाएँगे, ठीक है। ये आपसे पूछा जा रहा है। क्या लिखा है, in a book there are 117 pages, ठीक है, how many pages are there in 21 such book. बेटा ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, एक बुक के पेज बताए हुए हैं, ठीक है, एक बुक के पेज बताए हैं 117, आपको 21 बुक के पेजेस बताने हैं कि कितने हैं, एक का बताया गया है, ज्यादा का बताना है बेटा अब, ठीक है। एक का तो आपको बता दिया क्वेश्चन में कि 117 है, लेकिन आपसे पूछा जा रहा है ज्यादा बुक्स के लिए, यानी कि 21 बुक्स में कितने पेजेस हैं ये आपको बताना है। तो बेटा जहां पर भी ज्यादा की बात हो, कहने का मतलब ये है कि जहां पर भी एक के बारे में गिवन हो और ज्यादा के बारे में आपको फाइंड आउट करना है, वहां पे हम क्या अप्लाई करेंगे, मल्टीप्लिकेशन। वहां पे ऑपरेशन लगेगा बेटा मल्टीप्लिकेशन का। बात समझ में आ रही है? देखिए सबसे पहले इसकी स्टेटमेंट को कंस्ट्रक्ट करेंगे, number of pages in one book. पहले हम ये बताएंगे कि हमें क्या दिया गया है। तो बेटा स्टोरी में से सबसे पहले आप लिखेंगे कि आपको गिवन क्या है। तो number of pages in one book यही आपको गिवन है। नंबर ऑफ पेजेस कितने दे रखे हैं, 117। अब आपसे क्या पूछा, how many pages are there in 21 such books. तो number of pages in 21 books, ठीक है, इक्वल टू क्या आ जाएगा, जब आप 117 को 21 से मल्टीप्लाई कर दोगे। एक बुक का पता है, ज्यादा का निकालना है, ज्यादा कितना, 21, तो 21 को मल्टीप्लाई करेंगे तभी तो निकल के आएगा, ठीक है। या तो बेटा आप 117 को 21 टाइम्स ऐड करो, अब कितना टाइम लग जाएगा आपको ऐड करने में, तो उसी चीज को तो हमने रिड्यूस किया है मल्टीप्लिकेशन में कि हमें इतनी ज्यादा लंबी एडिशन ना करना पड़े। सिंपली क्या करते हैं हम मल्टीप्लाई, और हमारा क्वेश्चन जो है आंसर जो है इजीली निकल जाएगा बिना किसी मिस्टेक के, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे हमने क्या कर दिया, 21 से मल्टीप्लाई। अब मल्टीप्लिकेशन तो आपको आ गई है बेटा, है ना, अब तो सब कर ही लेते हो मल्टीप्लाई। तो देखिए उसी तरह से मल्टीप्लाई करना है जिस तरह से मैंने आपको बताया है अभी तक आप Worksheet 7 में करते आए हो। ओके, 117 लिखेंगे, then 21 जो वन डिजिट है यानी कि जो 21 का जो पहला वाला डिजिट है यानी कि वंस प्लेस, उसको हम ऊपर वाले वंस प्लेस से मल्टीप्लाई करेंगे। वन सेवन जा seven, then one multiply by one you get one, one multiply by one you get one. एक एक करके बेटा सारे नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे, स्टार्टिंग वंस प्लेस से होगी, ठीक है। ऊपर वाले नंबर की भी स्टार्टिंग वंस प्लेस से होगी, वंस प्लेस से मल्टीप्लाई करते हुए चलेंगे आप। अगर 3 डिजिट नंबर है तो 100 प्लेस तक मल्टीप्लाई करना है। ओके, then हम क्या कर देंगे, उसके बाद क्रॉस लगाएंगे सेकंड लाइन में। वाई हम वंस प्लेस पे क्यों क्रॉस लगा रहे हैं, क्योंकि जो सेकंड प्लेस है यानी कि जो टेंस प्लेस है हम उसकी मल्टीप्लिकेशन करने जा रहे हैं। अगर हम उसकी मल्टीप्लिकेशन करने जा रहे हैं तो फिर हमें वंस प्लेस को क्या करना पड़ेगा, ब्लॉक करना पड़ेगा, बंद करना पड़ेगा, ठीक है। हमने टेंस प्लेस को मल्टीप्लाई करना है, टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन का फोर लग गया और वन कहाँ गया, कैरी में।
ओके, now two one जा टू और वन वन जो है बेटा कैरी वाला ऐड हो जाएगा, you get 3। Now two one जा टू, you get 2। अब हम क्या कर देंगे, लास्ट में ऐड कर देंगे, सेवन एज इट इज आ जाएगा, one plus four five, one plus three four और टू भी as it is. It means हमारे पास क्या निकल के आया, 2457 पेजेस। ये इतने सारे बेटा पेजेस निकल के आए हैं हमारे पास, यानी कि 21 बुक्स में हमारे पास 2457 पेजेस हैं। ठीक है, कितना इजी हो गया ये। ओके, तो ये क्वेश्चन बहुत इजी है बेटा, बिल्कुल भी टफ नहीं है, बहुत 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 इजी क्वेश्चंस हैं ये। कितनी छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, छोटी छोटी स्टेटमेंट है, आप तो बहुत इजीली कर लोगे इनको। देखिए second, find the cost of 19 chairs if each chair cost rupees 290। बेटा यहाँ पे क्या लिखा है, find the cost of 19 chairs. पहले ही आपको बता दिया कि 19 चेयर्स की कॉस्ट निकालिए। कॉस्ट का मतलब ये होता है बेटा कि कितने में खरीदा गया, पैसे कितने लगे उसको खरीदने में, उसको कहते हैं कॉस्ट, मनी कितनी लगी। ठीक है, तो इसी तरह से आपको क्या कहा गया है कि आपने फ-, क्या फाइंड करना है, 19 चेयर्स की कॉस्ट निकालनी है, कितने पैसे लगे। ठीक है, if each chair cost rupees 290, अगर एक चेयर की कॉस्ट रुपीज 290 यानी कि 290 रुपीज है, तो 19 चेयर्स की आपने कॉस्ट निकालनी है। यहाँ पर भी अगर आप ध्यान से देखें बेटा, ईच का मतलब यहाँ पे होता है एक, वन, ईच मतलब वन। एक चेयर की कॉस्ट दे रखी है आपको 290, आपको ज्यादा की निकालनी है, ज्यादा यानी कि 19 की निकालनी है। तो मैंने अभी आपको क्या बताया था, जहां पर भी हमें ज्यादा के बारे में निकालना हो तो वहां पे हम बेटा मल्टीप्लाई करेंगे। एक का गिवन है आपको और आपको ज्यादा का निकालना है, ज्यादा यानी 19। ओके, तो हम सिंपली 19 को मल्टीप्लाई कर देंगे 290 से। सबसे पहले लाइन लिखेंगे, कंस्ट्रक्शन करेंगे स्टेटमेंट की। कॉस्ट ऑफ वन चेयर कितनी है, rupees 290। Now cost of 19 chair rupees 290 multiply by 19। अब हमने मल्टीप्लीकेशन वैसी ही करनी है जैसे अभी तक आप करते आए हो। 290 और फिर 19 हमने ऐसे लिख दिया, बड़ा नंबर ऊपर और छोटा नीचे। 9 multiply by 0 you get 0, 9 multiply by 9 81, 1 नीचे और 8 कैरी पे। Now 9 multiply by 2 you get 18 and 18 plus 8 what you get, you get 26। Multiply कहाँ लगाएंगे, वंस, वंस, वंस वाली प्लेस पे, ठीक है, उसको हम बंद कर देंगे। Now 1 multiply by 0 you get 0, 1 multiply by 9 you get 9, 1 multiply by 2 you get 2। अब बेटा लास्ट में इसको ऐड करेंगे, ऐड करके हमारे पास क्या आएगा रिजल्ट, Five thousand five hundred ten add करना आपको आता है, ठीक है? एडिशन तो आप बहुत अच्छे से करते हैं। सो स्टूडेंट ये क्वेश्चन बेटा वन और टू मैंने आपको करवाया है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री पे आइए।